पंजाब है अकालियों ने क्या किया हमें ज्यादा कहने की जुरूत नहीं अकालियों और बीजेबी जब साथ में तो ने क्या किया हमें ज्यादा कहने की जुरूत नहीं कोई बाहर की पार्टी आकर अपने दो को दोसों बताती है और हर कदम पर, हर कलेम पर जूट बोलती हैं, सरासर जूट बोलती है और उसको अपने बेड़ वॉलंटीर्स के करण, अपने पैसे के करण, हजारों करोनों जो फिस जो अनुन के खना में खर्थ करती है। उसमर एक जूट की प्रस्तुती देती है, तब लगता है कि नहीं, इस चीज को काउंटर करना चाहिए। पंजाब इच बी तरीक नूँ बी फरवरी नूँ बोटा पहनी है और दस मार्च रजल्ट आना है ते बी फरवरी करके हुन जड़ा चुनापरचा रहा है और जो रहां ते पीक ते हैगा इस टाइम चुनापरचा साधे ना संदीब दिख्षिद ये संदीब दिख्षिद एकस एमपी ने और इस समय पंजाब दे कॉंग्रस चौन परचार दे इंचार्ज ने उन्नापर अपा गल्बत कर दे हैं जान दे हैं भी चौन परचार किस तरह दा चाल रहा है दिशिए साब पहली दिखाले है भी मेरी पार्टी नाल मुकावला है देखिए मैं तो अभी आया हूं और मेरे को तो यहां आने का बड़ा सीमित परपस था कि जो दिल्ली में सही में सरकार का क्या अनुभव आमाद्वी पार्टी का उसके बारे में को कि वो बहुत डिंगे हाकते हैं उसके बारे में बात करने तो कोई नो कोई पार्टी तो सामने रहती है तो कहीं किसी इलाके में कोई पार्टी है किसी इलाके में कोई पार्टी है अकाली हो या आमाद्वी पार्टी हो दोनों जो तीन चार इलाके माने जाते हैं पंजाब में सब हर जगे नहीं है कोई कहीं हम से युद करी लेकिन हम promises किये में उसको लेकर हम लोग ज़्यादा जमीन पर लग रहे हैं कॉंग्रेस की सरकार repeat हो रही है मुझे तो लग रहा है बाकी बहतर आप जानोंगे लेकिन लेकिन मैं कभी भी कोई कोई चीज हा या ना नहीं बोलता हूं लेकिन मुझे जो feeling यह है कि अगर सही में पंजाब की लोगों ने देखा है कि हकीकत में क्या हो पाता है ठीक है पंजाब की परिस्तिती को लेकर क्या बहतर काम आगे हो सकता है और पिछले कई सालों में किसने क्या काम किया है उसके सेकंड नंबर पर किसको मानते हो जदी लेक्षन का रिजल्ट आता है आपको क्या लगता है सेकंड नंबर पर कौन सी पार्टी रहें देखे मुझे अभी इतना में नहीं कह सकता लेकिन मुझे अकालीस को हमें राइट-उफ नहीं करना चाहिए अच्छा होल्ड है पजाब एक बात दिशी जी मुझे समय नहीं आ रही मैं सारी प्रेस कॉंफरेंस टेंड की हैं बहुत से लेडरों से मिला हूँ मतल कि हर एक पार्टी इस टैम आम आदमी पार्टी को टार्गेट कर रही है चाहे और काली दल हो चाहे वो बीजेपी हो चाहे वो कांग्रस हो तो आम आ क्या होता है आपके सामने जब कोई पार्टी आती है वो आगे क्या तस्वीर दे रही है और क्या नहीं दे रही है और उसका पीछे का काम क्या रहा है यह सबको उजागर है जैसे पंजाब है अकाली उने क्या किया हमें ज्यादा कहने के जुरूत नहीं अकाली और बीजेप जब साथ में तुने क्या किया हमें ज्यादा कहने के जुरूत नहीं, कॉंग्रेस में अमरिंदर सिंग जी के अंदर या चन्नी जी के अंदर हमने क्या किया किसी और पार्टी को ज्यादा कहने के जुरूत नहीं, ठीक है, लोगों का अनुभाव है, और अनुभाव उनके सत से पैसे के कारण, हजारों करोणों जो वो इस्ताहर में खर्च करती है, उस पर एक जूट की प्रस्तुती देती है, तब लगता है कि नहीं इस चीज को काउंटर करना चाहिए, क्योंकि हम लोग जितने राजनीतिक हैं, उससे जादा हम लोग को कभी-कभी बिल्कुल जूट बय जानी भी तो बुरी लगती है, इसलिए कम से काम कॉंघ्रेश पार्टी उसको और काम कर लिए, कि दिल्ली में अगर कोई विकास का मॉडल था, तो कांग्रेश का बनाय हुआ था, कि दिल्ली में कुछ भी काम हुआ तो कांग्रेस नसी की हुआ, पिछले साथ साल में केबल बिखा दी एक मुद्दे पे अगर अर्विन केजरी वाल बता पाए कि उन्होंने जिस गति से कॉंग्रेस ने काम किया था हो गति को बढ़ा पाए हैं तो मैं वहीं राजनीति छोड़ दूगा तीन वारी सरकार कैसे बन गये वह बनी है मुफ्तखोरी की, बहुत सीधी बात है, दिल्ली में कोई काम almost नहीं बचा था, शीला जी ने जब सरकार से 2013 में हटी, दिल्ली दिल्ली शहर है, शहर में दूसरी जरूरते होती है, एक ग्रामेर प्रदेश जैसे पंजाद, उसकी अलग जरूरते पूरे होती है, दिल्ल जियाद है, शीला जी दोजार तेरा, बारा तेरा में हम लोगों से काह करती थी, कि दोजार अठाइस तीस तक की मैंने दिल्ली बना दी है, इतना मैंने काम कर दिया, इसके पास जरूरत ही नहीं पड़ेगी आगे काम करने की, मूलभूत चीजों में, तो जिस आदमी को इस हर व्यक्ति के लिए दिल्ली की दिरूरते पूरी करता है, उसमें यह आदमी बिलकुल फेल रहा है, इसने साथ साल में इसका अपना RTI कहता है, कि मैं 26 लाग नौकरियां तो यह प्रॉमिस कर रहा है पंजाब में, इसने केबल 400 नौकरियां दी, केबल 400, ठीक है, दिल्ली मे industrialization का आज यह हाल है कि दिल्ली में एक भी नई industrialization major नहीं हो पाई है, पिछले साथ साल में कोई ही नहीं, scope ही नहीं है दिल्ली में बढ़ने का, ठीक है, तो दिल्ली में infrastructure एक इंच आगे नहीं बढ़ पाया, तो हम साथ-ाठ साल में किस हालत में पहुँचेंगे, पिर दिल्ल भविष्य की दिल्ली का निर्मान करना चाहिए था, आपने आज की दिल्ली को सस्ता करके, वोट तो ले लिया है, लेकिन भविष्य की दिल्ली को ये बिल्कुल बरबाद कर देगा, हाँ, मुफ्त पानी है, मुफ्त बिजली है एक हद तक, वो लोगों को ट्रैट करता है, होता है साब हम लोग जैसे दिल्ली में बार बार कहते थे शीला जी को, शीला जी आपने इतना खाना खिला दिया कि बददजमी हो गई लोगों को कभी कभी, तो जब बददजमी हो जाती है, तो दो ये तीन बार उसको केवल चूरन और दही चावल खाता है, तो इस समय कांगरेज दियो हुए ते इनने साड़े ली कुछ नहीं किता साड़े पंजाब दी माली हालत है ऐसी तिन लख क्रोड रुपे दे कर्ज दे थल्ले हैं और तुसी बननोंगे कि ऐसी उस दी किस्त भी नहीं दे सागदे इनना बुरा हाल है जिनिया साड़ी सरकारी यह ता साड़ी आर्थिक हालत है स्टेट दी इनी खराब होगी और उस इस स्टेड़ दी जेड़ी की नंबर वन स्टेड़ सी कदी देश दी और इस करके लोग की एंग जिए अगर नी पार्टी नूँ देख्छा जावे नहीं चेरिया नूँ देख्छा जावे तहां कि श दिल्ली एक फाइदे का स्टेट है ठीके सब आज से नहीं और अर्विंद केजरीवाल का पराक्रम नहीं है जो बार-बार कहता है कि दिल्ली फाइदे की है दिल्ली को फाइदा नाइंटी एट नाइन इन से आप अर्बिया इए उठागे देख लो बजट का झालिसिज जो हो जैसे मैंने का Krişi पे खरचा नहीं, Gramine Brikas पे खरचा नहीं, इंडस्री पे हम दो रूप्या निहीं देते किसी को, खरचा क्या हमारा, लेकिन किया क्या इसने, जैसे मैंने आपको अभी आखड़े दिये थे, हमारी पंजाब में अगर तील लाक करोड का कुल नुकसान है, त जब इनकी सरकार आई थी, तो दिल्ली जलबोर्ड और DTC और सरकार का जो पूरा लोन होता भारत सरकार को उसको मिला ले, तो करीबन पचास हजार करोड के नुकसान में हम थे, साथ साल में एक छोटे से प्रदेश में जिसका कोई खर्चा नहीं होता, इसने पूरा नुकसान क आपको बताऊं, हर साल हम लोग एक परसंटेज में टैक्स आता था, आपको मालू होता कि जितना GDP है उसके हिसाब से कितना टैक्स लिया, लोगों को क्यों उस आंकड़े में फसाएं, अगर जो रेट कांगरेस करती थी, हमने कम से कम पिछले साथ साल में 32,000 करोड का नुकस कर दिया, उस परदेश में जहां कोई खर्चे नहीं होते, तो जिस परदेश में 70 साल में 33,000 करोड का नुकसान हुआ है, पांच साल कहीं गलती से इनको आपने सरकार दे दी, तो 10,000 करोड के नुकसान पे पंजाब को छोड़ेगी, मेरा ये है, जिन पार्टी ने आपके ल मैं साइकल पकड़ लूँ, विकल तो सही पकड़ी है, और इसके जूट पे मत जाईए, और मैं आप से कहता हूँ आज भी, चाहे दिली सरकार के फाइदे की बात हो, चाहे इसके करप्शन की बात हो, कोई हो, आप किसी भी आम आदनी पार्टी के आदमी को कुर्सी में मेरी बगल बिठा लीजिए, आप मान साब से कहिए, आप बहुत बड़े निता हैं, सीम बनने के पहले मुझसे दो-दो हाथ कर लो ना, सामने बढ़ के, मैं अपने आक्रे लियाऊंगा, और आप मैं भी आपकी सरकार के लाऊंगा, ये कांग्रेस के दस्तावेज नहीं है, ये सरकार के RTI है, वही दिखा देगा कि मुख्यमंत्री सडक पर कितना सफेज जुड बोलता है, मुझे ये लग रहा है, आपका दर्द जो है ना, वो बोल रहा है, क्योंकि पंद्रा साल शिला दिशी जी आपके मदर थे, वो सीम रहे हैं और पिछले तीन वार से आप लगाता हार रहे हो, और ये जो दर्द है ना केजरी वाल के खिलाफ है, आपका दर्द बोल रहा है, क्योंकि शमशेर सिंग दुलो, जो कि आप ही की पार्टी के परधान रहे हैं, राजर सभा के मेंबर हैं, वो कह रहे हैं, कांग्रेस पार्टी ने टिक्टें जो है, इस वार सेल आ बात यह है कि जब आपके काम को कोई अपना बताई, ठीक है, आप, मैं आपको छोटी बात करता हूँ, आप सड़क पजा रहे हैं, बगल का बच्चा बहुत बढ़िया काम कर रहा है, आपको अच्छा लगता है, लेकिन आपका बेटा आगे बढ़े, आप उसको समा रहे है आप उसको M.A.B.A कराएं, और बगल बाला कहते हैं, मेरा बेटा तो आपको कैसा लगेगा, बात उसका दर्द है, बात जूट का है, फरेब का है, हमें कोई दिकत नहीं है, हम तो आज भी कहते हैं न, फ्री फंट में आपने अच्छा काम किया है, किसी ने का अच्छा काम ला बात नहीं किया, आपने जनता को मुफ्ध्खोरी के आदर डाल दी, डाल दी, और मैं तो ओपन यहीं कहता हूँ, दिली को को, यहां आपके सामने नहीं कहता हूँ कि लोग मुझसे पूछते हैं, आप दिली में क्यों राजनीतिक रूप से सक्रीय निये, मैं कहता हूँ कि मुफ्त खोरी में बिश्वास नहीं करता मैं लोगों को सरकार पर निर्भर नहीं बनाना चाहता इसलिए मुझे दिल्ली में आज भी एक वोट नहीं मिलेगा अगर सही में मुझे करना होता तो मैं कहता क्या है मैं तो 100% उसको फ्री कर दूँगा लेकिन मैं उस राजनीती में नहीं पड़ता तो दर्द हारने का नहीं है दर्द जूट का और फरेब का है जहां तक दिल्लों की बाते साब यह हर पर्टी में होता है आपको जब टिकट नहीं मिलता है टिकट कट जाता है तो क्या पहली बार हुआ है कि इल्जाम लगा है कॉंग्रेस में कि पैसे से passport dingen आज नहीं पहले भी हुआ है पहले भी होता है जब आप पो टिकेट मिलती है तो party बहुत अच्छी है जब ticket नहीं मिलती है तो party क Hut जाती है मैं तो यह कहता हूं नगर party खराब है तो आपने ticket क्यों मागी बात सवाल तो इस बात का पढ़ता है ना कि आप पार्टी के अच्छी साइड में है तो पार्टी अच्छी है इसलिए मुझे कभी कभी बुरा लगता है देखिए मेरी टिकट कटी मैं आज कॉंग्रेस में बिलकुल हाशिये पे हूँ मुझे को किसी दिल्ली में भी मुझे कहीं नी बुलाए जाता है क्योंकि मैं बात सच कहता हूँ मैं हम पने लीडर्शिप से भी सवाल पूछता हूँ गुरूप आफ 23 में मैंने भी दस्तकत किये थे लेकिन मैं बिटर नहीं मैं आज यह अपने मंद से आया हूँ पंजाब में पंजाब में कॉंग्रेस जीतेगी कॉंग्रेस हारेगी एक कारकरता के रूप में मुझे उसकी खुशी होगी वो अलग बात है मुझे कुछ मिलेगा तो नहीं लेकिन डिल्लो जी की तरह मैं यह तो नहीं कहता कि दिल्ली में यह बिग गया वो बिग गया हमारा प्रेम पार्टी के प्रती है या पार्टी पद थे तब उसके प्रती है अगर पद वाले लोग है तो ठीक है तो क्या फरक पड़ता है दुरुबाग की बात यह हुती है, कि जो पार्टी के लोग होते हैं, वो लोग पार्टी के लिए लॉयल रहते हैं, तो उनको कभी टीवी में जगे नहीं मिलती, जो दो बार गाली गलॉज कर देते हैं, उनको जिसको कहते हैं, दो दिन की चांद नहीं होती में मिल जाती है मैं बड़े senior leader से करूँगा कि party ने आपको बहुत कुछ दिया है देश को बहुत कुछ दिया है प्रदेश को बहुत कुछ दिया है आगे भी मौका आएगा देखे जी जदी मतलब कि पंजाब है Congress सरकार बनगी तब फिर कुछ भी free नहीं न मिलेगा देखे बात free की नहीं है बात यह है एक critical चीज आप समझे आदमी इसको subsidy करते हैं सरकार की तरफ से आप क्या subsidy उस जगे दे रहे हैं जिससे आजीविकाएं बनती हो जिससे जो हमारी अर्थ मेबस्ता है वो बहतर होती हो देखे जब हम डीजल में Congress भी डीजल में subsidy देती थी क्यों देती थी उससे खेती किसानी चल दाती है उससे महंगाई कम होती है ठीक है किसान की जेम में नहीं जाता था fertilizer जब हम लोग fertilizer में 80,000 करोड, 1,000,000 करोड की हम लोग subsidy देते थे तो fertilizer की subsidy में क्या होता किसान उसको इस्तवाल करेगा उत्पादन बढ़ेगा उससे हिंदुस्तान में जहां भुखमरी थी वो भुखमरी खतम होगी जब हम industry को देते हैं ठीक है खाब अगर आपको तीन रुपे की बिजली मिल रही या हर्याना में तो हमाने आप पौनी तीन रुपे की मिलेगी तो industry आती है पंजाब में जब पंजाब में industry आती है तो पंजाब के बच्चों को तंखा मिलती है जब पंजाब की बच्चे कमाते हैं तो उने फिर बिजली की सबसिडी की जरुवत नहीं पड़ती है, यह है लोगों को सरकार पर दिर्भर बना देना, डिपेंडन्ट बना देना, आपने उनकी आजीविकाओं को उनके जॉब को नहीं बनाया सस्टेनिबल, आपने अपनी राजनीती कमाई, कॉंग्रेस जब पै करने का क्या फाइदा है, दिल्ली को वोट छोड़के, इंडिस्टियल बिजली आप फ्री करो, पंजाब में अग्रिकल्चर की बिजली पे आप सबसिडी देते हैं, एक तो कारण हमारे आन रुकसान का, इसलिए है क्योंकि अग्रिकल्चर आपके आपके अल्मोस्ट नियर है, वो होती है, वो सबसिडी में आप क्या हजार करोड क्या, दोला करोड डालो, कोई नुकसान नहीं है, लेकिन मेरी जेब में पैसा डालके मेरा वोट खरीदो, तो एक तरीके से सरकारी रिश्वत है, आपने दुल्लो साब का कहा, उनको टिकट नहीं मिली, इस करके बोल उठा रही है, उनका कहना है, विशन्दी को जो आपने मुख्यमंत्री गोशित किया, वो एक गल्त फैंसल है, देखे, फैमिली पर मैंनी कॉमेंट करोगा, अगर कोई पार्टी वाला करे, मेरा दारा मेरी पार्टी तक है, किसी के फैमिली क्या बोलती है, क्या नहीं बोलती क्योंकि मैं व्यक्ति की डिग्निटी पर रिस्पेट करता हूँ, उनकी वाइफ ये बेटी जिसने भी कहा है, वो इंडिविजूल है, क्योंकि वो कॉंग्रेस पार्टी के सदस्य नहीं है, इसलिए हमारी डिसिप्लीन में वो नहीं आते हैं, वो इंडिपेंडेंट अपनी निकल पा रहे हैं, अंबर सर में ही वो अपनी कॉंसिजनसी में ही फसके रह गया है, नहीं फसके मुझे लगता है कि जो मैंने सुना है, मैं इतना ही बता सकता हूँ, कल से जो मैंने सुना है, कि कॉंग्रेस पार्टी के कारिकरम में सबकुप दिया गया था कि पहले हफते आ अब अपने-पनी कंस्टेश में कैمपेंऑ करो, और जो लाश्ट वीक है, जो अब मेरे ख़ल जब जै कलपर सच Nicholas शुरु हो जाएगी, उसके बाद, आप लोग अगल बागल की कांस्टेश में कैमपेंऑ इसके से लिए कियों करा, मैंने यह रहे हैं, मैंनी बैज़ है कि वो कुछ न कुछ तो बड़ा अनाउंस करेंगे उनकी आदत है बहुत बड़े-बड़े अनाउंस करने की जैसे बिहार को 2 लाग करोड दे रहे थे नितिस जी विचारे रोज भागते फिर रहे हैं भारत सरकार में की 2 लाग करोड का 2,000 करोड ही मिल जाए तो ठीक है प्रधान मंतरी की एक आदत है कि बड़ा बोल दो और जब तक उसके ढोल की आवाज खता होगी तब कुछ और अनाउंस कर दो जैसे आज तक हम स्किल इंडिया का इंतजार कर रहे हैं अब आत्म नर्भर्न इंडिया का इंतजार कर रहे हैं साल एक भर में कोई और नया स्लोगन आ जाएगा तो ये ठीक है मैंने तो अब देखा बड़ा दुरभागी से कहना प अब बारी बार दिल्ली सीम की बात करते हैं आज तो उनकी वाइफ और उनकी बेटी भी पंजाब में परचार के लिए आई हुए हैं सर वो तो है अच्छी बात है तो आना चाहिए जो पार्टियां कहती थी कि हम लोग परिवार में नहीं विश्वास करते वो अपने दूसरे पार्टी के आप गुण सीखो आप गुण सीखना कमजोर आजमी की निशानी होती है बाकि आप समझे लो यह संदीर दिख्षिद जी जो की एक्सेंपियां और इस समय पंजाब कॉंग्रेस के परचार अधिकारियां परचार इन चार्ज हैं और शिला दिख्षिद इनकी मदर थी और 15 साल दिल्ली में सीम रही है और इन अदा कहना है कि जड़ा पंजाब अगर आमादी पार्टी नूँ इस चुनाव चे चुन्दा या आमादी पार्टी दी सरकार बांदी है ता ओहो लोका नू तोखा देगी जिसकर के जड़ा तिन लक क्रोड दा इस समय पंजाब दे उत्ते कर जाया ओ बाद के दस लक क्रोड दे आसपास पहुंच सकता है दिनेश कोल केमरमन उम्माजाब देनाल देनकी सुरा टेवी लिए चंडी गड़ वर्ड फेमस बाबास सलीम खान इकी बार गोल्ड मेड लिस्ट सार्य थामातों निराशते मायूस होन व अश्टाम पेपर समेच सब्तो पहला काम करन दा वादा नौकरी परमोशन कारोबार्च परशानी कार्च चगड़ा कोड के सलाक प्रपटी चगड़ा पती पतनी चानबन जा दूटो ना मनमोनी वशी करन करवाओ जा तुडवाओ रुसेनू मनोना हुडे कॉल करो बाबा स की तकदीर बदल सकती है सोचन नाल नहीं फोन करन नाल दुख दूर होवेगा चूठे ते मिठे बान के लुटन वालिया तो साबदान हार्स मस्यादा हाल तिन दिना विच कीता जन्दा जे थोड़ी किसमाच लोटरी है ता इसनू किवे प्राप्त कीता जावे सूपर स्प